हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स की कुछ जरूरी अपडेट पर बात करते हैं। तो पहली अपडेट एयर इंडिया की तरफ से दी गई है। एयर इंडिया ने कुछ हिदायत दी है यात्रियों को अपने टिकट बुक करने से पहले, ट्रेवल करने से पहले। एयर इंडिया की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि कोई भी पैसेंजर अपने टिकट तभी बुक करे जब वो पूरी तरीके से श्योर हो जाए, उसको जानकारी हो जाए कि उसे ट्रेवल करने के लिए परमिशन है कि नहीं है, उसके पास जो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए वो कंप्लीट है या नहीं, वो ट्रेवल वाले कैटेगरी में आता है या नहीं आता है। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद ही एयर इंडिया ने कहा है कि आप अपने टिकट बुक करें, नहीं तो अगर आपकी बोर्डिंग नहीं होती है आपको फ्लाइट करने नहीं दी जाएगी। अगर आप वापस होते हैं तो वो सारी जिम्मेदारी आपकी होगी, एयर इंडिया की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। क्योंकि अभी ऐसा है कि कई सारे देशों ने फ्लाइट तो खोल दी है, लेकिन जो नियम और शर्तें बना रखी हैं, कैटेगरी निर्धारित कर रखी है कि ये लोग आ सकते हैं, अभी ये लोग नहीं आ सकते हैं, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एयर इंडिया ने एक बार फिर हिदायत दी है यात्रियों को कि आप अपने कैटेगरी को चेक कर लें कि आप ट्रेवल करने वाले कैटेगरी में आते हैं या नहीं आते हैं। जैसे अभी आप एक छोटा सा उदाहरण लीजिए सऊदी अरब का, कि इंडिया से सऊदी अरब अभी डायरेक्ट वही लोग ट्रेवल कर सकते हैं जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर इंडिया में छुट्टी पर आए हुए हैं। बाकी लोग डायरेक्ट ट्रेवल नहीं कर सकते हैं, वाया होकर ट्रेवल कर सकते हैं, वाया किसी अन्य देश में चौदह दिन स्टे करने के बाद सऊदी अरब जा सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो टिकट बुक कर रहे हैं इंडिया में वैक्सीन की दोनों डोज लगवाने के बावजूद डायरेक्ट टिकट बुक कर रहे हैं और ट्रेवल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके से हिदायत दी गई है कि अगर आप इस तरीके से टिकट बुक कर, करते हैं और आपको एयरपोर्ट पर रोका जाता है, आपकी बोर्डिंग नहीं होती है, आपको वापस किया जाता है, तो जो भी नुकसान होगा उसके जिम्मेदार आप होंगे। एयरलाइंस किसी भी तरीके से जिम्मेदार नहीं होगी इस तरीके के घटनाओं में। अभी कल ही जो दिल्ली से टोरंटो के लिए फ्लाइट थी, यानी कनाडा के लिए जो फ्लाइट थी, उसमें भी ऐसी खबरें मिल रही हैं। कुछ लोगों ने शिकायत की है कि उन्हें बोर्डिंग नहीं करने दी गई। साथ में ही अभी तीन दिन पहले अमृतसर से शारजा के लिए फ्लाइट थी, उसमें भी कुछ लोगों को बोर्डिंग करने नहीं दी गई, जिसके बाद से ही एयरलाइन सतर्क कर रही है लोगों को कि आप अपने डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपरली चेक करें, अपनी कैटेगरी को चेक करें और जो ट्रेवल करने के लिए नियम और शर्तें हैं उनको भी आप पूरी तरीके से चेक कर लें। पूरी तरीके से चेक करने के बाद ही आप टिकट बुक करें, तभी आप ट्रेवल कर पाएंगे, अन्यथा आप ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज़ें एयरलाइंस की तरफ से यात्रियों को हिदायत के तौर पर जानकारी दी गई है। अगली अपडेट दोस्तों कोवैक्सीन को लेकर है। तो जो भी लोग इंडिया में कोवैक्सीन लगवा चुके हैं वो लोग अभी विदेश की यात्रा नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ ने कोवैक्सीन को अप्रूवल नहीं दिया हुआ है, अभी तक अप्रूव्ड नहीं किया हुआ है। जून महीने में ही भारत बायोटेक ने, भारत बायोटेक जो कोवैक्सीन बनाती है, उसने अप्रूवल के लिए अर्जी दी हुई थी, जिस पर अभी तक फैसला नहीं हुआ है, अभी तक WHO ने उसको अप्रूव नहीं किया है। अब ये खबर आई है एनडीटीवी की तरफ से, जिसमें बताया गया है कि कोवैक्सीन को अप्रूव्ड होने में अभी और समय लग सकता है, क्योंकि WHO की तरफ से कुछ सवाल पूछे गए हैं को भारत बायोटेक से, उन सवालों के जवाब मिलने के बाद ही उसको अप्रूव्ड किया जाएगा। हालांकि अर्जी तो जून में ही चली गई थी, लेकिन WHO अभी और क्लेरिफाई करना चाहता है कोवैक्सीन को लेकर। जितने भी संदेह हैं, जितने भी सवाल हैं, उन सवालों के जवाब चाहता है WHO, उसके बाद ही कोवैक्सीन को अप्रूव्ड करेगा। तो कोवैक्सीन जो लोग लगवा चुके हैं और विदेश यात्रा करने के लिए अभी इंतजार कर रहे हैं, तो उनको अभी और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि डिले हो सकता है अप्रूव्ड होने में। अगली अपडेट दोस्तों कुवैत की तरफ से है। तो मार्च 2020 से मार्च 2021 के दरमियान एक लाख निन्यानवे हजार वर्कर कुवैत के लेबर मार्केट से बाहर हो चुके हैं अलग अलग सेक्टर से। कोविड 19 में कई सारी परेशानियां थी, कई सारी बंदिशें थी, कुछ कंपनी बंद हुई, कुछ कंपनी को लोगों की ज़रूरत नहीं थी, बहुत सारे लोग वापस आकर फंस गए। तो इस तरीके से एक लाख निन्यानवे हज़ार प्रवासी कुवैत के जॉब से बाहर हो चुके हैं मार्च 2020 से मार्च 2021 के दरमियान। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया से यूएई फ्लाइट को लेकर है। तो इंडिया से यूएई के लिए फ्लाइट की डिमांड काफ़ी बढ़ी हुई है, खासतौर पर दुबई के लिए, शारजाह के लिए, अबू धाबी के लिए, रास अल खैमा के लिए। तो इसी को देखते हुए अब एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से जानकारी दी गई है कि एयर इंडिया एक्सप्रेस एडिशनल फ्लाइटें ऑपरेट करेगी 12 अक्टूबर को, 19 अक्टूबर को और 26 अक्टूबर को ये फ्लाइटें ऑपरेट होंगी इंडिया के मैंगलोर एयरपोर्ट से अबू धाबी के लिए। तो अगर आप मैंगलोर एयरपोर्ट से अबू धाबी के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं तो अब आपके लिए एडिशनल फ्लाइटें भी अवेलेबल होंगी एयर इंडिया एक्सप्रेस की। अगली अपडेट दोस्तों इंडिगो की तरफ से। इंडिगो ने अपनी फ्लाइट के टिकट को काफ़ी सस्ते कर दिए हैं लखनऊ और आगरा रूट के लिए। तो अगर आप लखनऊ से आगरा के लिए नॉन स्टॉप फ्लाइट पर ट्रेवल करना चाहते हैं इंडिगो की फ्लाइट से, तो मात्र उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में आप ट्रेवल कर सकते हैं लखनऊ से आगरा। और अगर आगरा से भी लखनऊ आना चाहते हैं तो उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये में ये वन वे का टिकट है। तो ये दोस्तों कुछ अपडेट थी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर आज के लिए। बहरहाल दोस्तों आगे कोई अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Dubai, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।